दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Current Affairs Funda के यूट्यूब चैनल पर। आज हम सॉल्व करेंगे RBI Assistant का प्रीवियस ईयर का पेपर और यहाँ पर आपको मैं 15 क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराऊंगा। वैसे एग्जाम्स में कई बार 10 से 15 क्वेश्चंस आते हैं, तो सिंप्लीफिकेशन हो गया, अप्रॉक्सीमेशन हो गया, RBI Assistant के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। लेवल कैसा है, प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चंस हैं, तो आप एक बार इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। और साथ में Current Affairs Funda mobile application को आप लोग डाउनलोड कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आपको A to Z current affairs RBI Assistant के लिए और प्लस साथ में डीआई, पजल्स, रीजनिंग बहुत कुछ एक ही प्लेस पर मिलने वाला है। लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दिया गया है। तो जैसा कि यहाँ पर ये क्वेश्चन लिखा है सिंप्लीफाई द गिवन प्रॉब्लम्स, मतलब यहाँ पर हमें सिंप्लीफिकेशन करना है। लिखा हुआ है thirty five percent of this value. देखो गाइस, अगर कभी भी आपको एक्स परसेंट मिल जाए ऑफ हंड्रेड का, तो सीधी सी बात क्या होती है, x by hundred into hundred, इससे आपका क्या है कटेगा और आपको मिलेगा क्या, अल्टीमेटली एक्स मिलेगा। इसका कंक्लूजन ये लिखना कि परसेंटेज मिल जाएगा तो दो जीरो खत्म कर देंगे, परसेंटेज और इस साइड से दो जीरो, तो आपका ठीक है, बस मल्टीप्लाई में चीज़ें होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर भी देखो ये परसेंटेज है और ये दो जीरो है, तो ये आपके ऐसे ही खत्म हो गए। यहाँ पर क्या बचा, यहाँ पर बचा थर्टी फाइव इंटू सिक्सटीन, ठीक है, प्लस एक्स की power three is equals to one two eight nine, okay. अब आप यहाँ पर एक चीज़ ध्यान से देखना, ये वाली कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है। इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसको हम लोग लिख सकते हैं सेवन इंटू एट। मैं क्यों कह रहा हूँ सेवेंटी इंटू एट लिख सकते हैं, क्यों लिखेंगे आपको बता रहा हूँ। देखो थर्टी फाइव इंटू सिक्सटीन लिखा है। अब आप क्या करोगे, इसकी मल्टीप्लाई जब थर्टी फाइव से करोगे तो आपको ये देखना चाहिए कि यहाँ पर लास्ट में फाइव आ रहा है। अगर मैं इसका डबल कर दूँ, मतलब दो से मल्टीप्लाई अगर मैं पैंतीस में कर दूँ, तो मुझे दो से डिवाइड भी तो करना पड़ेगा ना पूरी क्वेश्चन को, तभी तो हमारी बराबर रहेगी। तो ऊपर कितना हो गया, ऊपर सत्तर हो गया। अब सोलह को दो से डिवाइड करोगे आठ हो जाएगा, सत्तर इंटू आठ लिख दोगे ये हो जाएगा पाँच सौ साठ। तो आपने देखा कि एक बार में मुझे यहाँ पर फाइव सिक्सटी वैल्यू मिल जाती है। बाकी करने को आपका तरीका भाई है कि सोलह इंटू पाँच करोगे अस्सी आएगा, आठ यहाँ पर, सोलह और इंटू थ्री अड़तालीस, अड़तालीस और आठ छप्पन, फाइव सिक्सटी। तो आंसर दोनों साइड से सेम आ रहा है। जो आपके माइंड में हिट कर जाए आप उसको ऑप्ट यहाँ पर कर लो। तो ये फाइव सिक्सटी इधर जाकर माइनस में हो जाएंगे, तो one two eight nine minus five sixty, और यहाँ पर क्या बचा, एक्स क्यूब बचा। तो एक्स क्यूब की वैल्यू कितनी आ गई, ये आपका आ गया नाइन और ये आ गया टू, ये आ गया सेवन, सेवन टू नाइन। अब ये क्यूब रूट निकालना है तभी एक्स की वैल्यू आ जाएगी। और सेवन टू नाइन किसका होता है, ये होता है गाइस नाइन का, ठीक है, nine into nine into nine, ये होता है सेवन टू नाइन, ठीक है। तो इस फॉर्मेट में हम ऐसे क्वेश्चंस को करेंगे और एग्जामिनेशन के हिसाब से कुछ कंसेप्ट्स आपकी प्रैक्टिस से आएंगे, ठीक है। तो आप इसको जरूर अच्छे से कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा कि यहाँ पर मेंशन कर रखा है फिफ्टीन परसेंट ऑफ this one, तो देखो यही चीज़ करनी है, परसेंटेज से दो जीरो खत्म कर दिए, तो हम यहाँ पर कितना कहेंगे पंद्रह इंटू पंद्रह, ये हो गया आपका दो सौ पच्चीस, टू टू फाइव, ठीक है, प्लस अब लिखा है twenty two point five percent this one, तो दो जीरो से आप ये परसेंटेज खत्म कर दो, इस टेन की मल्टीप्लाई करोगे कितना आ जाएगा दो सौ पच्चीस आपका आ गया, ठीक है। ऑफ है ये आपका कितना है, डायरेक्टली ये कितना बचा, एक बचा, इज इक्वल्स टू एक्स, ये आपको निकालना है। इन दोनों का आप यहाँ पर जोड़ दो, कितना हो गया, ये हो गया फोर फिफ्टी। तो ये तो विदाउट पेन एंड पेपर वाला क्वेश्चन है, इसको करने में टाइम नहीं लगना चाहिए।
थर्ड वाला क्वेश्चन यहाँ पर देखो क्या है, ये लिखा है एक्स प्लस सेवन का क्यूब, ठीक है। तो सेवन का क्यूब क्या होता है, ये होता है थ्री फोर थ्री, ठीक है, सात इंटू सात उनचास, उनचास इंटू सात थ्री फोर थ्री, ठीक है। तो जैसा कि यहाँ पर है एक्स प्लस, ठीक है, तो एक्स प्लस दिस वैल्यू, ठीक है। अब यहाँ पर हमें ट्वेंटी फोर का स्क्वायर दे रखा है, मैंने कहा है लगभग थर्टी तक स्क्वायर आना चाहिए। ट्वेंटी फोर का स्क्वायर होता है five seventy six minus forty two. अब इसको फर्दर सॉल्व कर लो। अब आप क्या कर सकते हो, इस वैल्यूज को उधर भेज दो आप, तो ये थ्री फोर थ्री इधर जाएगा, तो एक और माइनस लग गया, तो ये कितना आ जाएगा, मैं यहाँ से हटा दे रहा हूँ और इसको इधर भेज दे रहा हूँ डायरेक्टली, ठीक है, माइनस थ्री फोर थ्री। अब आप देख लो ये दोनों नंबर इसमें से आप डिवाइड मतलब माइनस कर देना। अब देखो थ्री और टू ये हो गया फाइव, और सिक्स में से माइनस कर दो, कितना बचा वन। अब देखो फोर और फोर एट, एट सेवन में से तो जाएगा नहीं, तो सेवनटीन हो जाएगा यहाँ पर, सेवनटीन में सेट गया कितना बचा नाइन। अब अल्टीमेटली कितना बचा यहाँ पर, ये बचा चार, चार में से तीन गया एक, वन नाइन वन, ठीक है, वन नाइन्टी वन आपका राइट आंसर निकल कर आ जाएगा। ये मैंने लीनियर करी है, ठीक है। अगर आपने सिंप्लीफिकेशन पढ़ रखा है, वन लाइन में क्वेश्चन सॉल्व करने अगर आपको आते हैं ये प्लस माइनस वाले, तो ये ट्रिक ऐसी जगह पर काम आपकी करती है, ओके। यहाँ पर आप देखिएगा लिखा क्या है, x plus seven eighty is equals to forty percent of this one. तो यहाँ से परसेंटेज हटाओगे, दो जीरो आपके खत्म हो गए। अब अल्टीमेटली यहाँ पर कितना बचा, यहाँ पर हमें मिला है फोर्टी इंटू थर्टी फाइव। अब तरीका भैया इसको आप सेवेंटी बना लो और इसको क्या आप कर सकते हो, इसको आप कर लो ट्वेंटी, तो ये कितना आ गया, ये आपका आ गया चौदह सौ, ठीक है। अब ये सेवन एट्टी है, सेवन एट्टी को इधर लाकर माइनस कर दो और ये आपका एक्स एज इट इज़ है, आपका आंसर निकल कर यहाँ पर आ गया। सेवन एट्टी इसमें से आप माइनस करो कितना बचेगा, अगर आप आठ सौ माइनस करते तो छः सौ बचता, बीस और माइनस कर दो सिक्स ट्वेंटी। ओवरऑल कैलकुलेशन है, इसमें कोई ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। देखो इसमें क्या करोगे, लिखा है x plus four whole one by two, इसको कैसे करोगे, इसमें से आपको minus two whole one by three ये है इक्वल टू थ्री, तो एक्स की वैल्यू आपको यहाँ पर निकालनी है, ठीक है। अब देखो गैस, अगर मैं यहाँ पर ये देखूँ कि ये कितना आ जाएगा, ये आ गया आपका नाइन बाई टू, ठीक है। अगर मैं x की वैल्यू निकालूँ, x is equals to, तो आप ये देखो ये थ्री है ना, ठीक है, ये वाली वैल्यू उधर जाकर प्लस में हो जाएगी, three into two six plus one seven, seven by three, ये माइनस में आ जाएगा नाइन बाई टू, ठीक है। अब आप क्या कर लो, इसमें एलसीएम ले लो, क्लियर, ये कितना आ गया सिक्स हो गया आपका, ये हो गया आपका अठारह प्लस ये हो गया चौदह, ये हो गया आपका सत्ताईस, इसको देख लो कितना आ जाएगा, eighteen plus ten twenty eight, twenty eight plus four ये हो गया thirty two, thirty two minus seven twenty seven करोगे कितना आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा पाँच, फाइव, तो फाइव बाई सिक्स ये आपका राइट आंसर आ गया इस एक्स की वैल्यू का। इस पूरे क्वेश्चन में बेसिक सिंप्लीफिकेशन है, इसमें क्या ट्रिक लगाओगे, बस यही स्टेप्स आप खा सकते हो, ठीक है, बाकी कोई ऐसा ट्रिक यहाँ पर नहीं है, ओके।
एक बार इस क्वेश्चन को देखिएगा, इसमें क्या मेंशन कर रखा है, अंडर रूट लगा हुआ है, ये इक्वेशन लिखिए। तो सबसे पहला काम क्या है, इस इक्वेशन को आपको सॉल्व करना है, ठीक है। 14 आपका अंडर रूट से बाहर है, तो अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो देखो ये परसेंटेज से दो जीरो आपके वैसे ही खत्म हो जाएंगे। नाइन इंटू सेवन कितना हो गया, सिक्स सिक्सटी थ्री, और एक जीरो आपका और लग जाएगा नाइन्टी के साथ वाला, प्लस ये हो गया फोर्टी सिक्स, ठीक है। तो ये कितना आ गया, ये आपका हो गया सिक्स सेवेंटी सिक्स और पूरे के ऊपर अंडर रूट लगा हुआ, ठीक है। अब ये किसका होता है, सिक्स सेवेंटी सिक्स यहाँ पर मेंशन कर रखा है। एक चीज़ और ध्यान रखना, ये फोर्टीन और भी आपको साथ में दे रखा है, ठीक है। तो सेवेंटी सिक्स प्लस फोर्टीन ये कितना आपका हो जाएगा, ये अगर आप करोगे, ये फोर्टीन तो वैसे भी अलग है, ये आपका किसका होता है, ये आपका होता है ट्वेंटी सिक्स का, छब्बीस का, ठीक है। तो छब्बीस प्लस चौदह करोगे कितना आ गया, फोर्टी आपका आ गया, four zero. Got it now. तो ये आपका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। ऐसे क्वेश्चंस को हम लोग प्रैक्टिस बेस्ड होते हैं। अगर आपको स्क्वायर क्यूब आते हैं तो आप ऐसे क्वेश्चंस को एग्जाम में छोड़कर बिल्कुल भी नहीं आओगे। इस क्वेश्चन को गाइस कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पर देखिएगा लिखा है टू की पावर टू इंटू फोर की power three divide by eight is equals to two की पावर एक्स। तो देखो जब कभी भी टू की पावर एक्स मेंशन कर रखा है तो आपको कंपेयर करना होगा, तभी आप एक्स की वैल्यू निकालेंगे, और टू की पावर में ही इस वाले साइड को भी बनाना होगा। ये जो आपका एल एच एस है, लेफ्ट हैंड साइड है, तो आपको एल एच एस को टू की पावर में बनाना होगा। तो देखो टू की पावर टू तो ऐसे ही दिया हुआ है। अब जो ये फोर लिखा है, फोर को क्या लिखोगे, टू की पावर टू लिख दोगे, इस पूरे के ऊपर थ्री पावर लगी है। अब देखो डिवाइड बाई एट है, कोई भी वैल्यू अगर डिवाइड बाई एट होगी तो आप इसको यही तो लिखोगे वन बाई एट, और वन बाई एट का मतलब क्या होगा, टू की पावर थ्री। इस पावर को ऊपर ले जाओगे क्या हो जाएगा, टू की पावर माइनस थ्री, ठीक है। हमने जब एक्सपोनेंट को सीखा होगा तो उसमें ये वाली प्रॉपर्टी होती है कि अगर one divide by x square दिया गया है तो आप इसको ऊपर ले आओगे तो एक्स माइनस टू आपका हो ही जाएगा, ठीक है, ये होता है। अब यहाँ पर देखो ये जो डिवाइड बाई एट है तो ये कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा इंटू, ये जैसा कि मैंने बताया टू की पावर थ्री और ये माइनस थ्री हो जाएगा, तो टू की power minus three is equals to two की पावर एक्स। अब इसको एक बार और सॉल्व कर लो, टू की पावर टू इंटू ये हो गया थ्री इंटू टू सिक्स, टू की पावर सिक्स हो गया इंटू टू की power minus three is equal to two की पावर एक्स। अब देखो सब कुछ टू में हो गया आपका, ठीक है, तो मल्टीप्लाई है तो सारी पावर्स ऐड हो जाएंगे, तो six plus two eight, eight minus three five, तो टू की पावर हो गया five is equal to two की पावर एक्स, ठीक है, ये कितना हो गया टू की पावर एक्स। अब देखो यहाँ भी टू यहाँ भी टू, मतलब इसको इक्वेट कर लो तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक्स की वैल्यू हो गई आपकी फाइव। Got it now. इस क्वेश्चन को यहाँ पर देखो seven by twelve of one double four divide by four minus eleven, ये क्वेश्चन लीनियर है, ये बारह से कटेगा अगर आप चार से इसको डिवाइड करोगे तो ये तीन आएगा, सात इंटू तीन करोगे इक्कीस आ जाएगा, इसमें से ग्यारह माइनस कर दोगे दस आ जाएगा। ये question without pen and paper वाला है। नाइन देख लो, ये क्या है। देखो नाइन क्वेश्चंस में मैं ये नहीं कहूँगा कि आप एक लाइन में सबको लिखो और आप इनको सॉल्व करना स्टार्ट कर दो, ठीक है। देखो इसकी भी एक यहाँ पर ट्रिक होती है, ओके, वो कैसे होती है, देखो टू यहाँ पर कितने बार दिया गया है ये आप यहाँ पर देख लें, ठीक है। तो अगर आप देखोगे यहाँ पर टू टू टाइम्स है, यहाँ पर टू कितने बार है, थ्री टाइम्स है, यहाँ पर फोर टाइम्स है, यहाँ पर हमें फाइव टाइम्स दिख रहा है, ओके। तो फाइव टाइम्स सबसे ज़्यादा है ना, तो हम ये देखेंगे कि जब कभी भी क्वेश्चन को आप सॉल्व करोगे तो आप बाय डिफ़ॉल्ट मानकर चलना कि ये डिजिट पाँच नंबर का है, ठीक है। ये जो डबल टू है ये नहीं है, इसके आगे भी तीन जीरो बाय डिफ़ॉल्ट लगे हुए हैं जब कभी भी आप इसको ऐड करोगे, ओके। तो आप देख लो, करते जाओ इनको, ये कितना हो गया वन टू थ्री फोर, मतलब चार बार है तो आठ हो गया यहाँ पर, एक दो तीन और चार, ये कितना हो गया एट आपका यहाँ पर भी हो गया, समझ में आ रहा है ना। अब देखो टू और टू कितना हुआ फोर टू सिक्स, यहाँ पर तो जीरो तो छोड़ दो उसको, ये कितना हुआ टू और टू फोर, और कितना बचा केवल टू बचा, तो two four six double eight, ठीक है। इस फॉर्मेट में ऐसे क्वेश्चंस को कर सकते हो। अब आप कहोगे स्क्रीन पे हम कैसे काटेंगे, काटना नहीं है, फिंगर रखकर भी आप ऑनलाइन एग्जाम में इसको सॉल्व कर सकते हो। टेन देख लो फटाफट, टेन में क्या यहाँ पर मेंशन कर रखा है, लिखा है ना eighty percent of five hundred minus two seventy equal to one fifty minus x, ठीक है। सब वैल्यूज़ को इधर उधर शिफ्ट कर दो। अब ये परसेंटेज है और ये जीरो है तो ये जीरो परसेंटेज से कट गया, कितना आपका बचा एट्टी इंटू फाइव कितना हो गया फोर जीरो जीरो माइनस ये कितना है टू सेवेंटी, ये कितना है इधर वन फिफ्टी माइनस एक्स, ठीक है। अब देखो मैं क्या करूँगा, मुझे अल्टीमेटली एक्स को निकालना है, ठीक है। तो माइनस एक्स को मैं इधर ले आता हूँ, तो एक्स इधर आ गया, बाकी सारी वैल्यूज़ को उधर प्लेस कर दूंगा, तो कितना हो जाएगा वन फिफ्टी, ये आपके हो जाएंगे प्लस के टू सेवेंटी, अब अल्टीमेटली ये माइनस के फोर हंड्रेड आ जाएंगे, ठीक है। इसको कर लो, ये कितना आ जाएगा, ये आपका हो गया तीन सौ और ये हो गया four two zero, four two zero minus four hundred कितना हो गया ट्वेंटी, ठीक है। ओवरऑल था अंडर रूट एट्टी वन है प्लस टू और पूरे की पावर थ्री है, क्यूब है, equal to seven fifty plus x है। अब देखो ये कितना बनेगा आपका, ये हो गया nine, nine plus two eleven, eleven की पावर थ्री, ये आपका बनाना है यहाँ पर। अब ये कितना हो गया माइनस का सेवन फाइव ज़ीरो प्लस एक्स, ये निकल कर यहाँ पर आ जाएगा। अब आपको इसको सॉल्व करना है, इलेवन की पावर थ्री कितना हमारा आएगा, ठीक है। तो ये हुआ eleven into eleven into eleven, ये कितना होगा one two one into eleven, ये कितना हो गया वन, ये हुआ twenty two plus one three, Eleven into one, eleven eleven plus two thirteen, one three three one, ठीक है। अब यहाँ पर कितना आ जाएगा, one three three one minus seven fifty plus x, यही चल रहा है, सॉरी एक्स इधर आ जाएगा ना बराबर में, क्योंकि वाली वैल्यू इधर आ चुकी है, ठीक है। अब इसको इसमें से आप माइनस कर दो, कितना निकल कर यहाँ पर आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा वन, और ये कितना हो गया, ये हो गया एट, ये हो गया कितना फाइव, तो फाइव एट वन आपका राइट आंसर यहाँ पर आ जाएगा। ओके, इसको देखो ट्वेल्व को, ये क्या है, ट्वेल्व है under root eighty one into twenty five है, तो ये कितना हो गया nine into five divide by three, तो ये थ्री से थ्री बार थ्री इंटू फाइव फिफ्टीन, ये तो ओरल, बिल्कुल पेन पेपर नहीं चलाना। थर्टीन देख लो ये कितना दिया नाइन फोर फाइव जीरो, ठीक है, divided by thirty five plus ten into three. अब सबसे पहला टास्क क्या होगा, इस वाली इक्वेशन को यहाँ पर आपको सॉल्व करना। ओके, तो ये कितना आ जाएगा नाइन फोर फाइव जीरो, तो यही है। इसको देख लो, ये प्लस टेन इंटू थ्री दिया है, तो ये कितना हो गया, प्लस का थर्टी हो गया। अब प्लस का थर्टी माइनस का थर्टी, ये तो हो गया जीरो, तो नीचे कितना बचा थर्टी फाइव ही तो बचा। अब थर्टी फाइव से इसको काट दो, थर्टी फाइव से इसको आप कट डाउन कर दो, पूरा पूरा काट लो, ये दो बार जाएगा पहले, कितना बचा ट्वेंटी फोर बचा, टू फोर्टी फाइव हो गया। अब कितने बार जाना चाहिए यहाँ पर, ये आपका जाएगा सात बार, ठीक है, तो सात बार कितना जाएगा, ये हो जाएगा पैंतीस और इक्कीस और तीन चौबीस, दो सौ पैंतालीस हो गया, ठीक है, जीरो और आपका आ गया, पूरा पूरा कट गया ना, टू सेवेंटी आपका राइट आंसर यहाँ पर आ जाएगा। फोर्टीन देख लो इसमें क्या है, ये दिया है four four zero divided by forty, ठीक है, into two seven zero divided by आपका thirty divided by three is equal to x, ठीक है। अब इसको कैसे सॉल्व करोगे आप ध्यान से यहाँ पर समझिएगा दोस्तों, ठीक है। हमें यहाँ पर मेंशन कर रखा है four four zero divide by forty into this one, तो सबसे पहले अगर मैं डिवीज़न यहाँ पर करूँगा तो ये कितना आ जाएगा, इलेवन आ जाएगा, ये हो गया eleven into two seven zero into one by thirty divide by three is equals to x. अब इससे काटोगे कितना आ गया, नाइन टाइम्स आ गया, इससे काट दिया थ्री टाइम्स आ गया, इलेवन इंटू थ्री कितना हो गया थर्टी थ्री। ये भी ओरल, कोई कैलकुलेशन इसमें नहीं ज़्यादा चाहिए होगी। फिफ्टीन को देखो कैसे करोगे, फिफ्टीन को ध्यान समझना, एट इंटू एक्स, एक्स की वैल्यू यहाँ पर निकालना है, डिवाइड बाई टू हंड्रेड है, तो अगर डिवाइड बाई टू हंड्रेड है तो एक जीरो से आपका एक जीरो ये कट गया, ठीक है। अगर आप यहाँ पर देखोगे चार, अगर आप बीस बचा है ना तो ये कितने बार जाएगा, ये आपका हो गया दस और ये हो गया आपका ट्वेंटी वन इक्कीस, ये हो गया पाँच, ये हो गया आपका चार, तो फोर एक्स, ठीक है, four by five x plus sorry four by five into ये वाली जो वैल्यू है ना इंटू ट्वेंटी वन, यही तो है ना, और साथ में एक्स हमें और दे रखा है। ओके, अब इस वैल्यू को निकालना है तो इसको उधर भेजो फोर फिफ्टी को सेवन जीरो टू में से आप माइनस करा दो, तो सेवन जीरो टू में से अगर आप इसको माइनस कराओगे कितना आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा टू फिफ्टी टू, ठीक है, दो सौ बावन। इसको सॉल्व यहाँ पर कर लो, ये कितना हो गया, इसको अगर आप यहाँ पर एक्स की वैल्यू निकालोगे आ जाएगा दो सौ बावन into five divide by four into twenty one, यही तो आपका बचा। चार से इसको काट दो कट जाएगा, चार से छः बार, चार से तीन बार तिरसठ, अब इक्कीस से तीन बार तीन इंटू पाँच कितना हो गया पंद्रह, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई फिफ्टीन, यहाँ पर निकल कर आ जाएगी। ओके, तो ये आज के क्वेश्चन थे। और आप current affairs funda mobile application को आप डाउनलोड कर लेना, क्योंकि वहाँ पर आपको डेली करंट अफेयर्स डीआई बहुत कुछ मिलने वाला है। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दोस्तों दिया गया है। Thank you so much, have a good day all of you. Once again we will meet in next video.